Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। फिर से आपके लिए हाजिर हैं PREVIOUS QUESTION PAPER लेकर उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था, economy of Uttarakhand. PREVIOUS QUESTION PAPER है बैचलर ऑफ आर्ट्स बीए के लिए। अब यहाँ आपको हम इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बताने जा रहे हैं, क्योंकि पेपर में भी कई बार ऐसा होता है जो रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं, जो बार-बार पूछे जाते हैं, उन्हीं को हम कहते हैं कि इनको आप ज़्यादा फोकस कीजिए, और जो पेपर्स में रैंडमली आते हैं उनको भी हम कहते हैं कि इनको भी आप एक बार देख लीजिएगा। बाय बुक आपको भेज चुके हैं, उसकी तैयारी कर लीजिए, चैनल पर अपलोड हो चुकी है आपकी जो बी ई ई सी एन 120 है, तैयारी शुरू हो गई है, तो जल्दी से जुड़ जाइए सभी हिंदी मिरर के साथ। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और अपनी तैयारी में जुड़ जाइए। और हिंदी मिरर के लिए एक लाइक और शेयर कर दीजिए सभी के लिए, क्योंकि आप दो ही काम करते हैं जब वीडियो शुरू होती है, एक हिंदी मिरर का आप परिवार का हिस्सा लाइक करते हैं और दूसरों के लिए आप शेयर करते हैं। शेयर कीजिए, केयर कीजिए। चलिए प्रश्न आपको बताते चलते हैं कौन-कौन से इम्पोर्टेंट आपके जाने वाले हैं इसी में, इसी 120 में, है ना। उत्तराखंड की जनसंख्या की विशेषताओं का विस्तार से वर्णन कीजिए। अभी-अभी बुक अपलोड की थी तो बिल्कुल पहले बुक को देखिए अच्छे से, फिर जो PREVIOUS QUESTION PAPER है उनको फोकस कीजिए और फिर अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। तो प्रश्न देखिए पूछा गया है, जो मैंने आपको बाई बुक बताया है कि जनसंख्या के बारे में आप पढ़ लीजिएगा, जनसंख्या की विशेषताएं। भारत में आर्थिक नियोजन की सफलता और असफलता का मूल्यांकन कीजिए। अच्छा प्रश्न है, रिपीटेड प्रश्न है, बन सकता है। फिर इसके बाद है उत्तराखंड की प्रमुख जनजातियां कौन सी हैं, उनकी आर्थिक तथा सामाजिक स्थिति को समझाइए, पढ़ लीजिएगा जरूर। फिर इसके बाद है उत्तराखंड की औद्योगिक संरचना की विस्तार से व्याख्या कीजिए। अभी, अ, थोड़ी देर पहले जब मैंने बुक अपलोड की तो वहाँ पर मैंने बताया था कि हेडिंग्स काफ़ी जा रहे हैं। अब उद्योग संरचना में कम से कम आपके 8 से 12 हेडिंग थे, उनमें से ज़रूरी नहीं है आप 12 के बारे को एक्सप्लेन करें, आप 6 से 7 भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, है ना। फिर इसके बाद है उत्तराखंड में ग्रामीण विकास के लिए कौन-कौन सी योजनाएँ चलाई जा रही हैं, विस्तार से बताइए। तो विस्तार से पूछा जा रहा है, लेकिन काफ़ी योजनाएँ हैं, उन योजनाओं पे जितना आपको याद रहता है, फोकस किया है, उनको अच्छे से आप वहाँ पर बताना है। वर्तमान में पर्यटन उद्योग की क्या-क्या समस्याएँ हैं, उत्तराखंड में महिला सशक्तिकरण के लिए चलाई जा रही योजना के बारे में बताना है। आपने देखा है कि ज़्यादातर जो फोकस करा जा रहा है क्वेश्चन पर वो महिला से संबंधित किया जा रहा है, पर भी महिला के बारे में यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है, जनजाति के बारे में पूछा गया है। तो इस तरह के प्रश्नों को आप देख लीजिएगा कि प्रश्न इम्पोर्टेंट होते हैं।
उत्तराखंड में कृषि की सिंचाई व्यवस्था किस प्रकार की है बतानी है, मैंने बिल्कुल बताया है। निर्धनता का अर्थ स्पष्ट कीजिए, पढ़ लीजिएगा निर्धनता क्या है। इसके बाद उत्तराखंड के वन संसाधन, देखिए मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि वनों को जरूर पढ़ के जाइएगा, यहाँ से प्रश्न बनेगा ही बनेगा, बन चुका है। वन संसाधन से संबंधित आर्थिक नियोजन की विशेषताएं भी मैंने आपको बताई बुक में कि इनको पढ़ लीजिएगा। फिर आते हैं सतत पोषणीय विकास से क्या अभिप्राय है। फिर इसने पूछा है उत्तराखंड की 2008 की औद्योगिक नीति क्या है। अब मैंने आपसे बताया था कि वहाँ पर 2008 भी है, 2017 भी है, 2001 भी है। तो मैंने कहा था कि सारा पढ़ लीजिए, सारे में से किसी में से भी पूछा जा सकता है। वहाँ हम नहीं कह सकते कि आप एक 2001 ही पढ़ कर जाइए, 2008 ही या 2017 पढ़ कर जाइए, कुछ भी पूछ सकते हैं। तो चार वहाँ पर हैं, चार से पाँच उसको आप पढ़ लीजिएगा। तो ये आपका जो है फर्स्ट पेपर था जो मैंने आपको बताया है। अब चलते हैं सेकंड पेपर पर, क्योंकि PREVIOUS QUESTION PAPER में हम दो पेपर आपके साथ डिस्कस करते हैं और प्रीवियस पेपर के जो दो पेपर अपलोड करते हैं उससे कहीं ना कहीं आइडिया आपको हो जाता है कि हाँ किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं और किस टॉपिक को ज़्यादा फोकस किया जाता है। चलिए नेक्स्ट पेपर आपको दिखा देते हैं, उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था, बैचलर ऑफ आर्ट्स बीए। किस तरह के क्वेश्चन अब दूसरे पेपर में आपके बन रहे हैं, इनको चेक कर लेते हैं एक बार। पहला ही प्रश्न यहाँ पर जो पूछा गया, ये प्रश्न आपका पूछा गया, उत्तराखंड की जनसंख्या को प्रभावित करने वाले विभिन्न कारकों का वर्णन कीजिए। प्रश्न आपने देखा, जनसंख्या के बारे में पूछा गया था पिछले पेपर में भी और यहाँ पर भी पूछा गया है, लेकिन प्रश्न को बिल्कुल चेंज कर दिया है। पूछा क्या गया, जनसंख्या के बारे में, है ना। तो हमें टॉपिक को फोकस करना है, टॉपिक पढ़ना है, उस टॉपिक से रिलेटेड जितना बताया गया है उसको फोकस करना है। लघु उद्योग से क्या अभिप्राय है, उत्तराखंड की स्थापना के बाद लघु उद्योग की स्थिति पर प्रकाश डालिए। अब ये प्रश्न देखिए आपकी बुक में किस तरह से कि जो स्थापना हुई थी उससे पहले क्या स्थिति थी और जो स्थापना के बाद उसके क्या बाद स्थिति हुई है। तो ये प्रश्न अब यहाँ पर स्थापना के बाद पूछ लिया गया, हो सकता है अब की बार स्थापना से पूर्व का पूछ लिया गया, तो दोनों ही प्रकार से आप इनके बारे में पढ़कर जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उत्तराखंड में सिंचाई का महत्व समझाइए तथा योजनाबद्ध विकास के दौरान सिंचाई सुविधाओं की वृद्धि पर भी लिखिए। सिंचाई पूछा जा रहा है, पिछले पेपर में भी सिंचाई के बारे में पूछा और इस बार भी पूछा। इस बार आपसे महत्व पूछ लिया गया है और सुविधा की वृद्धि किस प्रकार से हो रही है उसके बारे में भी यहाँ पर बताना है। औद्योगिकरण दोबारा से आ चुका है। भारत में औद्योगिकरण के मुख्य उद्देश्य क्या रहे हैं? पिछले दस सालों में औद्योगिकरण की प्रक्रिया में सार्वजनिक या निजी क्षेत्रों में क्या भूमिका निभाई है? तो ये एक रैंडमली क्वेश्चन है, लेकिन आपकी बुक में ये है तो इसको अच्छे से पढ़कर जाना है आपको।
नेक्स्ट, पर्यटन उद्योग का अर्थ व उसकी विशेषताओं का स्पष्ट कीजिए। पर्यटन उद्योग में होने वाले संकटों को दूर करने के उपाय बताइए। पर्यटन वाला जो टॉपिक है वो मैंने आपसे बुक में डिस्कस किया है, तो उसको अच्छे से पढ़िए और पर्यटन से संबंधित सब कुछ पढ़कर आपको जाना है। नेक्स्ट टॉपिक आपका देख लीजिए जो बन रहा है, उत्तराखंड अर्थव्यवस्था की प्रमुख विशेषता है। आपने देखा जो पहले वाला पेपर था वहाँ पर ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया था और यहाँ पर ये शॉर्ट में पूछा गया है। तो प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा ही ज़रूर जाएगा। उत्तराखंड में महिला सशक्तिकरण दोबारा आ चुका है, तो महिला के बारे में जो है अच्छे से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ये भी रिपीटेड आपका क्वेश्चन बन रहा है। एक प्रश्न ये भी रिपीट हो रहा है, निरपेक्ष निर्धनता सापेक्ष निर्धनता में अंतर बताइए, निर्धनता भी पढ़ लीजिएगा। उत्तराखंड में ग्रामीण व कृषि वित्त की प्रमुख समस्याएं, ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में मुर्गी पालन, अब देखिए, अब मैंने कहा था कि वहाँ पर पशुपालन में मुर्गी पालन की यहाँ पर पूछी गई है ग्रामीण अर्थव्यवस्था में, लेकिन काफ़ी वहाँ पर दिखाए गए थे कि मुर्गी पालन है, पशुपालन है, तो उन सबको आप देख लीजिएगा। कोई भी एक पर्टिकुलर भी पूछा जा सकता है और पूरा भी पूछा जा सकता है पशुपालन के बारे में। उत्तराखंड में साक्षरता की स्थिति पर लेख लिख। अब यहाँ पर क्वेश्चन आपका साक्षरता की स्थिति पर प्रकाश डालिए, प्रश्न इंपॉर्टेंट है। आर्थिक विकास में प्राकृतिक संसाधन के विभिन्न रूपों को स्पष्ट कीजिए। प्राकृतिक संसाधन कौन-कौन से हैं इसके बारे में भी हमने बुक में डिस्कस किया है, तो उसको अच्छे से आप पढ़ लेना। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, यानी कि प्रश्न पर। उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में पर्यावरण की भूमिका बताइए। इसमें दो टॉपिक बताए गए थे आपको, एक पर्यावरण था और याद कीजिए दूसरा कौन सा था, तो दोनों ही अच्छे से आप पढ़कर जाइएगा। और प्रश्न आप तक पहुंच चुके हैं तो पेपर के, और इन प्रश्नों से आपको आइडिया ज़रूर हो गया होगा। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ और लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्योंकि आप लाइक करते हैं तो कहीं ना कहीं वीडियो को पसंद करते हैं और शेयर जब करते हैं तो हेल्प करते हैं। तो हेल्पफुल रहिए हमेशा, और हिंदी मिरर का हिस्सा अभी तक नहीं बने हैं तो बनकर जाइएगा।